Brought to you by Probo.
ऐसे ही हाँ और ना का गेम है Probo, the power of yes and no.
The activity on this platform may be habit forming or financially risky. Participate.
दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Sports Tak पर। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IPL 2025 से पहले होने वाले Mega Auction को लेकर, यानी कि इस Mega Auction में एक फ्रेंचाइजी जो कि कहें पिछले सीजन में काफ़ी सक्सेसफुल रही, हालांकि खिताब नहीं जीत पाई, फाइनल तक का सफ़र तय करती है Sunrisers Hyderabad. वो टीम पिछले तीन सीजन में जो कि 2024 का आईपीएल खेला जाता है उससे पिछले तीन सीजन में लगातार कहें फ्लॉप साबित होती है, लेकिन इस सीज़न के आईपीएल में कहें नए इरादों के साथ और कहें नए खिलाड़ियों के साथ, नए कप्तान के साथ की टीम जो है इस सीज़न में उतरती है, फाइनल तक पहुंचती है। हालांकि रनर्स अप के टैग के साथ जो है इस टीम को सेटिस्फाई होना पड़ता है। लेकिन क्या कुछ इस टीम ने इस सीज़न में हासिल किया जो इस टीम की फ्रेंचाइजी के ऑनर्स चाहेंगे कि वो अगले सीज़न के आईपीएल में भी जो है उन्हीं खिलाड़ियों से उनको मिले। अब आईपीएल का ऑक्शन जो है, जो Mega Auction होने वाला है वो करीब एक महीने बाद जो है, अब से एक या डेढ़ महीने बाद जो है Mega Auction भी हो जाएगा। हालांकि डेट अभी तक जो है साफ नहीं हुई है, लेकिन नवंबर के लास्ट या फिर दिसंबर के फर्स्ट वीक में जो है मुमकिन है ऑक्शन हो सकता है। अब इस ऑक्शन में Sunrisers Hyderabad की टीम मैनेजमेंट जो है वो किस माइंडसेट के साथ जो है ऑक्शन की टेबल पर बैठती है और कौन से वो छः खिलाड़ी हैं जिन्हें वो रिटेन करती है, क्योंकि आप सभी को याद होगा बीते दिनों पहले BCCI ने retention पॉलिसी जो है वो रिलीज़ की थी, जिसमें मैक्सिमम जो है एक फ्रेंचाइजी छः players को अपनी टीम में रिटेन कर सकती है, जिसमें कंडीशंस थी कि पांच जो है वो मैक्सिमम जो है मैक्स टू मैक्स जो है पांच प्लेयर हो सकते हैं कैप्ड, चाहे वो इंडियन हो या फिर ओवरसीज़ हो। लेकिन इसके अलावा एक कंडीशन और थी जिसमें दो सिर्फ जो है अनकैप्ड प्लेयर एक टीम में हो सकते हैं और वो भी सिर्फ इंडियन अनकैप्ड players. तो ये कुछ कंडीशंस जो है BCCI ने रखी थी जिसमें छः players एक जो है फ्रेंचाइजी अपनी टीम में ऐड कर सकती थी Retain Players के तौर पर। अब इसमें हैदराबाद कौन से वो छह players हैं जो अपनी टीम में रिटेन कर सकती है IPL 2025 से पहले, वो हम इस वीडियो में जानेंगे। तो फटाफट से शुरू करते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर ये पहली तस्वीर देखेंगे, ये है टीम के कप्तान पैट cummins की, जो कि कहें इसी सीजन में जो है IPL 2024 में हैदराबाद की टीम में जुड़े थे और जो इनका अमाउंट था, जिस अमाउंट पर ये Sunrisers Hyderabad के साथ जुड़े थे, तो वही एक कहीं हिस्ट्री क्रिएट कर गया था जहाँ पे सेकंड हाईएस्ट जो पेड रहे थे इस अब तक की आईपीएल हिस्ट्री के, जिसमें 20 करोड़ और 50 लाख के अमाउंट पे जो है ये हैदराबाद की टीम में जाते हैं। कप्तानी मिलती है इनको टीम की और टीम को कहीं फाइनल तक पहुंचाते हैं। तो जाहिर सी बात है कि टीम की नज़रें एक बार फिर से पैट cummins पर तो होंगी कि इस प्लेयर को तो रिटेन किया जाए और कहीं फिर से कप्तानी का मौका दिया जाए। अगला प्लेयर जो आता है वो तो खैर डाउट होने वाली बात भी नहीं है कि इस टीम, इस प्लेयर को हैदराबाद की टीम रिलीज करेगी तो करेगी कैसे। जाहिर सी बात है कि रिटेन ही करेगी। तो यहाँ पर नाम है ट्रेविस हेड का, जो कि इसी सीजन में जो है मिनी ऑक्शन में हैदराबाद की टीम से जुड़ते हैं। छः करोड़ अस्सी लाख के अमाउंट के साथ जो है हैदराबाद की टीम अपनी टीम में शामिल करती है और हेड इसका रिवॉर्ड जो है वो उनको मिलता है अच्छी तरह से हैदराबाद की टीम को, जहां पर वो 500 500 जो है सड़सठ रन जो है अपने 15 मैचेस में बनाते हैं, जिसमें स्ट्राइक रेट देखेंगे तो उनका एक सौ बानवे का स्ट्राइक रेट भी रहता है। तो अच्छी खासी बल्लेबाजी हेड से ना सिर्फ आईपीएल में बल्कि ओवरऑल जो है देखने को मिलती है। लेकिन आईपीएल में जिस तरह से उन्होंने कहीं दस दस ओवर में मैचेस जो है फिनिश किए थे, खासतौर पर वो लखनऊ सुपर जायंट्स के, के खिलाफ जो मैच खेला गया था जिसमें पूरे दस ओवर भी नहीं हो पाए थे और 150 प्लस का टारगेट जो है हैदराबाद की टीम ने चेस कर दिया था। इनके जोड़ीदार जो रहे थे उसमें अभिषेक शर्मा रहे थे। खैर उन पर भी आएंगे, लेकिन आगे बढ़ते हैं। जो तीसरा नाम जो इस लिस्ट में हो सकता है वो और कोई नहीं बल्कि एक और overseas player Heinrich Klaasen. Heinrich Klaasen की बात करें तो उन्होंने 2023 में हैदराबाद के साथ वो जुड़ गए थे, जिसमें 5 करोड़ 25 लाख के अमाउंट के साथ उन्हें हैदराबाद की टीम ने अपनी स्क्वाड में शामिल किया था। और इनका पिछले सीजन का अगर स्कोर देखें तो 479 जो है इनका स्कोर रहा था, जिसमें 16 मैचेस इन्होंने खेले थे और स्ट्राइक रेट देखेंगे तो 171 का इनका स्ट्राइक रेट भी रहा था। तो एक ओवरसीज प्लेयर ये भी हो सकते हैं जो कि हैदराबाद की टीम चाहेगी कि इन्हें रिटेन किया जाए। तो टोटल ये तीन ओवरसीज प्लेयर्स हो गए जो रिटेन कर सकती है हैदराबाद की टीम, जिसमें पैट कमिंस, ट्रेविस हेड और साथ साथ हेनरिक क्लासेन। अब आते हैं इंडियन प्लेयर्स पर, जो कि है अभिषेक शर्मा, जहां मैंने अभी बात की थी कि ट्रेविस हेड के साथ किस तरह से ओपनिंग पार्टनरशिप ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा के बीच का खतरनाक ओपनिंग जोड़ी ये IPL 2024 में मानी जा रही थी और मुमकिन है कि ये जोड़ी बरकरार रहेगी IPL 2025 में भी और इसी तरह का कहें अटैक इन दोनों बैटर्स से देखने को मिलेगा, जहां पर ये जो है रिटेन किए जाते हैं 2024 के आईपीएल में 6 करोड़ 50 लाख के अमाउंट के साथ। और इनके स्कोर कार्ड अगर देखेंगे तो चार सौ चौरासी रन अभिषेक जो है पिछले सीजन में बनाते हैं 16 मैचेस खेलकर, और स्ट्राइक रेट देखेंगे तो 204 का उनका स्ट्राइक रेट रहता है इस दौरान। अगला प्लेयर जो पांचवा प्लेयर जो आ रहा है वो है इंडियन प्लेयर ही है नीतीश कुमार रेड्डी। अब कहें भाई इस प्लेयर की तो क्या कुछ तारीफ की जाए, क्योंकि युवा खिलाड़ी है, आंध्र प्रदेश से आता है और क्या कुछ अपने टैलेंट को जो है शो करता है। इमर्जिंग प्लेयर अवार्ड भी जो है इस प्लेयर को पिछले सीजन में 2024 में जो आईपीएल में मिलता है, उसकी वजह यही रहती है कि ये प्लेयर 303 रन बनाता है 13 मैचेस में 143 के स्ट्राइक रेट के साथ। और यही एक इस प्लेयर की सबसे बड़ी अचीवमेंट है कि ये प्लेयर अभी इंडियन टीम के स्क्वाड का भी हिस्सा बन चुका है, जो कि टी ट्वेंटी I squad है इंडियन टीम का बांग्लादेश के खिलाफ जो सीरीज होनी है उसमें जो है टीम इंडिया के स्क्वाड का हिस्सा है। लेकिन वहां अब प्लेइंग इलेवन में खेलने का मौका मिलता है या नहीं, ये देखना जो है दिलचस्प रहेगा। लेकिन नीतीश कुमार रेड्डी भी एक वो प्लेयर हो सकते हैं जिन्हें हैदराबाद की टीम रिटेन कर सकती है। तो ये वो पांच प्लेयर हैं, हालांकि छह प्लेयर रिटेन करने एक फ्रेंचाइजी को। अब इसमें पांच प्लेयर तो ये हो सकते हैं, अब छठा प्लेयर वो कौन सा हो सकता है ये आप हमें जो है वो जो है कमेंट सेक्शन में जाकर के बताएंगे। जिसमें एक बार स्क्वाड भी जो है आप अपनी स्क्रीन पर देख लें, जिसमें और भी प्लेयर हैं जिन्हें हैदराबाद की टीम इन पांच के अलावा रिटेन कर सकती है। वो कौन से हो सकते हैं आप इस स्क्वाड को देखकर जो है आइडिया लगा सकते हैं, जिसमें भुवनेश्वर कुमार एक वो नाम है, उमरान मलिक एक वो नाम है, अब्दुल समाद एक वो नाम है, साथ साथ वॉशिंगटन सुंदर एक वो नाम है, राहुल त्रिपाठी हैं इस स्क्वाड का हिस्सा। अगर ओवरसीज प्लेयर्स की बात करें तो मार्को यानसन भी इस जो है स्क्वाड का हिस्सा है, ग्लेन फिलिप्स जो है इस स्क्वाड का हिस्सा है। तो अब इनमें से और कौन से प्लेयर है जो कि इन पांच में किसी भी खिलाड़ी को जो है रिप्लेस कर सकते हैं या फिर छठे प्लेयर जो है खिलाड़ी के तौर पर SRH की रिटेन लिस्ट में आ सकते हैं। आप हमें जो है कमेंट सेक्शन में बताएं। वीडियो अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। फेसबुक पर अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो वहां पर भी जाकर जो है इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट सेक्शन में वहां पर जो अपनी राय दे करके जाएं। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।
ज्वाइन कीजिए Sports Tak का टेलीग्राम चैनल, जहां एक्सपर्ट्स देंगे आपको फैंटेसी पिक्स, मिलेगा एक्सक्लूसिव कंटेंट और सबसे तेज अपडेट्स। अपने गेम का लेवल बढ़ाइए सिर्फ और सिर्फ Sports Tak के साथ।